गुड़ मॉर्निंग, हेलो एब्रीबन, वेलकम बैक टू माई यूटी चैनल, आप सभी कैसे आई होप, आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्त होंगे, मस्त होंगे, और अभी हो रहा है मॉर्निंग का टाइम, और मैं मॉर्निंग के टाइम, जाड़ू लगा चुकी हूँ, जाड़ू लगाने के बाद, फिर मैं मंदिर साप कर दिया, मंदिर साप करने के बाद, मैं पूझा वाले बरतन साप करने लगी, मैं सुचा कि चलो इनको भी पहले साप करके रख देती हूँ, उसके बाद मैं, ब पूजा के बरतन या मंदर मैं साप नहीं करती हूँ, मैं पहले ही पूजा के बरतन होते हैं, वो साप कर लेती हूँ, मंदर साप कर लेती हूँ, मैं सुबह के टाइम इस तरह से कर लेती हूँ, क्योंकि नहाने के बाद मंदर साप करो या पूजा के बरतन साप करो तो लेट भ तो इस वज़े फिर मैं पॉछा लगाने लगी और मैं यहां आ गई बेडरूम में तो मैं आज ज़ो आप ले रही हैं तो मैं पुछा लगा ले रही हैं तब तक मैं अपना काम खतम कर देती हूं और इस तरह से कर लो ना तो बहुत जल्दी अच्छा भी लगता है सुबे से स तो कितना अच्छा माइंड हो जाता है सुबह सुबह कि आज तुम्हें पूर्य फ्री हो गई क्योंकि ऐसा होता है ना कि दिन में फिर कुछ भी काम करो तो बहुत अच्छा लगता है कि हाँ चलो आज जल्दी फ्री हो गई तो अभी मौसम भी थोड़ा अच्छा होने लगा तो उसकी वज़े से मैं सोचागी चलो थोड़ा सा चेंज कर लेती हूं अपना रूटीन क्योंकि इसी तरह से और फिस सर्दियों में थोड़ा सा आलस आ जाता है तो सर्दियों में ऐसा होता है कभी पूजा हो जाए कभी नहीं होती है तो इस तरह से क्योंकि दिन भी छोट पूरा अच्छे से काम करती हूं तो मैं यहां पूछा लगा ले रही हूं और मैं दुवारा से लाइट बंद कर दी क्योंकि रिशू के जागने का थोड़ा सा डर था कि रिशू ना जाग जाए लेकिन आभी तो सो रहा है तो मेरा यहां पूछा लगी गया पूरा खतमी हो ग जाता है और मैंने यहां फैन चला दिये क्योंकि जल्दी सूख भी जाए तो फैन चलाने से जल्दी सूख जाता है और मेरा यहां पूछा लगके खतम हो गया तो मैं सोचा कि चलो मैं बार वार कोई काम कर रही हूं उसके बाद मैं तुरंत बंद कर देती हूं उसके बाद म मैं आ गई नहा की फिरी हो गई और फिर मैं पूजा करने लगी आके मैं सुचा कि चलो मैं चाय बगरा बाद में बनाऊंगी पहले पूजा कर लेती हूं क्योंकि सुबह के इस तरह से कर लो ना तो बहुत अच्छा लगता है और सुबह सुबह पूजा हो जाए तो मन को कुछ अलगी सुकून मिलता है कि हाँ आज सुबह पूजा हो गई और नहीं तो फिर बाद में तो बाद में हो जाती है यह सुचते ही यह काम हो जाए अब चलो खाना बना दू तो इस तरह से भागम भाग हो जाती है जब सुबह मौर्णिंग में जल्दी उठ जाओ ना तो बहुत अच्छा लगता है और मेरी यहां पूजा हो गई खतम और देखे मैं लगा दिया दीपक का और फिर यह देखा है कि मैंने अंदर तो यह लोग अभी भी सो हो रहे थे और मैं जूड़ा लगाए तो मैं सोचाए कि चलो थोड़ी से पानी सोख जाए तो इसके बाद ह बाल अभी बाद ही रखे हैं मैंने क्योंकि पानी बैसे होता है और सर्दी के मौसम में अगर कपड़ों पर पानी गिरे बालों का तो बहुत जाए ठंडी लगती है तो मैं सोचाए कि चलो चाए बना लेती हैं उसके बाद बाल खोल लूगी तो यहां मैंने कर दी गैस सिलो है तो मुझे तुरंत जुखाम हो गया तो मैं जान्देर अब टावल नहीं ही रखती बालों पर जैसे थोड़ी देर इतनी देर रखती हूं कि बालों से पानी सोख जाए उसके बाद मैं टावल हटा देती हूं फिर मैं यहां दूर डाले लगे आके चाह मैं दूर डाला चाह जब तक बीवार लायगा चाह मैं इतनी देर मतीली मेह निकाल देती हूं क्योंकि सुभे के टाइम ना मलाई थोड़ी 奶 दीलती हूं तो फिर मैं सोचती हूँ कि उसके बाद ही मैं गरम करने रखती हूँ क्योंकि नहीं तो फिर बैसी हो जाती है तो उसमें बहुत जांदे बैसी लगती है मलाई उपर से तो इस तरह सोबे निकाल दो फिर आराम से थोड़े बहुत बना रहे तो उसमें कोई फरक नहीं पड़त तो मैं इसी तरह से निकाल देती हूं तो इसके बाद मेरी चाय बन गई तो मैं चाय कर देखिए तो मैं यहां चाय लेके आ गई और देखिया हस्वेंड और इसू तो जाग गया यह क्योंकि हाथ हिला रहा था तो मैं सोचा कि चलो अभी फिरी हो गए उसके बाद ही यह उठा और कभी-कभी यह इतनी जल्दी जागेगा कि बहुत जांद परेशान करता है क्योंकि बच्चों की ना मूड की बात होती है कब उनका मूड सोने का हो कब जागने का हो तो आज तो यह बिलको डिस्टर्ब नह लेकिन अगर इसकी नीद खुल जाए तो यह फिर सोने नहीं देता है क्योंकि बच्चे फिर सोने कहां देते हैं क्योंकि उनकी नीद पूरी हो जाए तो यहां चाइब अगरा पीने के बाद मैं आ गई यहां आलू छीलने क्योंकि मैंने आलू नहीं छील के रखे थे आज और मैंने सारा सब्जें कट कर रख ली दी आज मैं बनाऊँगी by alloo लाएसा हुए। मैं आउयल डालने के बाद में इसमें फ्राइए कालूँगी तो में यहां मेरा ओयल हो गया और सब्ज़ियां थोड़ी सी वैसे धुल के डालो ना तो यह बहुत जाद है तेल आता है उपर को तो उसकी वज़े से थोड़ा बचना भी पड़ता है तो मैंने इसमें गाजर, बींस और मटर, फुलगो भी ये सारी सबजियां मैंने डाल दी जितनी भी सिमला मिर्च वगेरा भी सभी थी तो मैंने सब मेक्स करके और डाल दी क्योंकि कभी-कभी ना ऐस अले तयार कर लिए प्याज वगेरा कट करके और फिर मैं यहां चौकने लग रही मैं सोचाई चलो सबजी भी बनने रख दूँ और इस तरह से ना जब जल्दी जाग जाओ तो कितनी जांद है सांती में काम हो जाते हैं और मन भी कितना खुस होता है क्योंकि सारे काम ना ट कभी कभी ना उठना नहीं हो पाता है क्योंकि छोटे बच्चे हों तो वो कभी कभी परिसान कर देते हैं कभी बहुत अच्छे से सोते रहेंगे कि पूरा काम फ्री कर दो पता भी नहीं चलेगा कि कब काम हो गया और जब बच्चे थोड़ा से बीच में परिसान कर दें तो तो बही काम ये लगेगा कि कितनी देर से हम कर रहे हैं ये काम नहीं पूरा होता है तो चिड़-चड़ाट고 होता है और झब काम पूरा हो जाता है अब बच्चे छोटे होते हैं तब तक कि यही काम होते हैं हम लोग अके ले रहते हैं तो अखेले में थोड़ी सी ausge प्रोपलम हो जाती ह। चोटे बच्छे ना जब फैमली में रहते हों तो कोई जानदे प्रोपलम नहीं होती है क्योंकि वह बहुत तो में यहां खाना वगएरा खाने के बाद मैं आ गई बाल बनाने तो मेरे बाल भी सूख गई थे तो मैं सोचा कि चलो बाल बना लेती हूं क्योंकि जब तक सूख है ना तब तक बाल बनाने में सही नहीं रहते हैं यह लगता है कि हां सूख सूखने के बाद ही मैं बनाती क्योंकि बांदने में गीले बाल ना गीले भी बने रहेंगे और फिस सर्दी के मौसम में सर्दी भी लगती है तो इस वज़े से मैं गीले बाल कभी नहीं बांती हूँ अब ही मैं लगा रही है सीरम क्योंकि मेरे बाल थोड़े ना ड्राई हो गई है सर्दियों के टाइम कैप बगरा लगाए रहते हैं तो उसकी वज़े से ड्राइ हो जाते हैं तो मैं यहां सीरम यूज़ करती हूँ और सीरम लगाने के बाद क्योंकि सीरम के बिना मेरे बाल वैसे होते ही नहीं है थोड़ी से ओईली नहीं लगेंगे इसे लगेंगे कितने ड्राइ हैं और इसी तरह से क्योंकि सर्दियों हो या गर्मी हो मेरे दोनों ही में ड्राइ रहते हैं बाल और सीरम कंडिसनर के बिना मेरे बाल ऐसे जहडू जैसे हो जाएंगे और यह देखिए अभी भी कितने खराब से लग रहे हैं इस तरह से हो जाते हैं और फिर गर्मियों में यह होता है ना कुछ भी लगा लो और सर्दियों में कोई चीज लगाने का मन भी नहीं करता है तो उसकी बज़े से और जादर ड्राई हो जाते हैं तो इतना जादर कंडिशनर, सीरम यूज करती हूँ लेकिन फिर भी ड्राई रहते हैं तो किसी किसी के बाल होते हैं इतने ड्राई क्योंकि और किसी किसी के बाल इतने सिल्की होते हैं तो फिर मैं आ गई किचिन में किचिन में मैं यहां सारा किचिन करने लगी सामान पूरा एक घटा मैं सूचा है कि चलो इसे भी साप कर देती हो उसके बाद मैं रिसू को ले जाओंगी गुमाने बाहर क्योंकि बच्चों को बाहर भी गुमाना बहुत जुर्री होता है तो मैं मैं सुचाँ कि चलो पहली किच्छिन साप कर देते हैं, उसकी बाद बाहर घुमा आतेएं, क्यूंकि फिर बाद में जब आओ न घर बापस बाहर से, तो फिर बहुत गंडा लगता है, तो इसकी बज़े से मैं बरतन बगीरा, पूरी किच्छिन साप करके बाहर जाती हूं, ज तो मैं यहां कर लेती हूं किचिन की साफ सफाई और मैं अभी टाइल वगएरा स्लेप साफ करके और फिर पूरी किचिन किलीन हो जाएगी उसके बाद मैं बरतन साफ कर लूँगी तो मैं बरतन साफ करने के बाद आ गई तो ब्लैंकेट खुला हुआ पड़ा तो मैं सोचागी चलो इसे भी सही कर देते हैं उसके बाद ही पूरा काम फिरी करने के बाद रिसू को जाओंगी गुमाने तो मैं इसे भी सही करने लगी क्योंकि कहीं भी सावान फैला हुआ पड़ा हो ना तो मन नहीं मानता है यह सोचते हैं यह भी कर लूँ यह भी कर लूँ उसके बाद ही कुछ और देखूं तो यह चीज हो जाते हैं हम लेडिजों की तो फ्रैंड्स मैं कर रहे हैं अपने वीडियो का यह end आई खूप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगयो तो वीडियो को लाइक करना शीर करना और चैनल पर नहीं आई खोगो तो चैनल को संस्कृब कर लेना तो मिलती हो इस उसी के साथ नेच्ट वीडियो में तब तक के लिए बाब बाई एंड टेक केर